संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, सतगुरु माता जी का जितना भी शुक्राना किया जाए उतना ही कम है। सतगुरु माता जी ने समागम सेवा का भी सभी को मौका बख्श दिया है। अपने सामर्थ्य के अनुसार, अपनी श्रद्धा के अनुसार जितनी जितनी जिसकी श्रद्धा भावना है वो समागम सेवा भी दे सकता है। हाँ संगत जी, सतगुरु माता जी तो बहुत ही दयालु हैं, बहुत ही कृपालु हैं। इनके बारे में तो जितना कहा जाए उतना ही कम है। सब धरती कागद करूं लेखनी बन सब राय, सात समुंदर की मसी करूं गुरु गुण लिखा ना जाए। हाँ संगत जी, सतगुरु माता जी अगर हम पर ना कृपा करते, ये ब्रह्म ज्ञान ना मिलता, ये निरंकार ना हमें दिखाई देता, तो हमारे तो जन्म मरण के जो बंधन थे वो ऐसे ही पड़े रहते। जन्म मरण के मिटे अंदेशे, साधु के पूर्ण उपदेशे। सतगुरु ने ये हमें ब्रह्म ज्ञान दिया, ये निरंकार दिखाया, हमारे जन्म मरण के बंधनों को ही समाप्त कर दिया। सतगुरु बड़ा दयालु है, लेकिन हमारा भी फर्ज बनता है कि हम भी सतगुरु माता जी की कहे अनुसार चलते चले जाएं और कोई भी किसी को भी ऐसा बोल ना बोले जिससे किसी का दिल दुखे। हम हमेशा अच्छे ही बोल बोलें, अच्छी ही भाषा का प्रयोग करें। हम सतगुरु माता जी को हमेशा खुश रखें। हाँ संगत जी, बहुत ही दिल दुखी होता है जब सतगुरु की आंख में आंसू आ जाएं तो बहुत मन दुखता है कि इतना तो हमने सतगुरु माता जी को परेशान कर दिया है जो सतगुरु माता जी को आंख में आंसू आना पड़ा। साध संगत जी, हम कभी भी ऐसे कर्म ना करें, ऐसे बोल ना बोलें जिससे हमारी सतगुरु माता जी का दिल दुखे। हम हमेशा सोच कर ही बोलें। संतों वाला स्वभाव सतगुरु ने हमें देखो किस तरह सिखाया है। सतगुरु ने कहा है कि जो संत होते हैं वो हमेशा विनम्र ही रहते हैं। जैसे फलों से लदा हुआ पेड़ होता है तो वो झुक जाता है, इसी तरह जिसमें संतों वाले गुण होते हैं, जिसमें संतों वाली बातें होती हैं, वो हमेशा विनम्र ही रहते हैं। जो जाने अपने को नीचा सो ही गणिए सबसे ऊंचा। संत महात्मा हमेशा अपने आप को नम्र भाव में रखते हैं तो वह सारी जगह पूजनीय होते हैं, पूजे जाते हैं। इसी तरह sampuran avtar vani में भी शहंशाह जी ने कहा है, संत ने ओहो नाम दे बाजों जिन्हां नूं कोई कम नहीं, संत ने ओह जो हर बाजों जी सकदे एकदम नहीं। कितना सुंदर इसमें शहंशाह जी ने वर्णन किया है कि संत वो हैं जो हर समय इस नाम में मस्त रहते हैं। संसार में ज़रूर रहते हैं, इस माया में ज़रूर रहते हैं, लेकिन माया में इस तरह रहते हैं जैसे एक कमल का फूल होता है। वो कमल का फूल जो होता है वो जल का अपने ऊपर लेप नहीं लगने देता। इसी तरह जो संत महात्मा होते हैं ये माया में लिप्त नहीं होते, माया का लेप नहीं अपने ऊपर लगने देते, ये हमेशा मायापति से जुड़े रहते हैं और जो भी सतगुरु देता है हर पल इसका शुक्राना ही करते चले जाते हैं। यह संतों का स्वभाव होता है। तभी तो कहा है कि हे सतगुरु सच्चे पातशाह, अपने स्वभाव वर्गा मेरा भी स्वभाव बना दे, जैसा आप जी का स्वभाव है वैसा ही हमारा भी स्वभाव बना दो। जिस तरह गुरसिख हमेशा, सतगुरु हमेशा सबको समभाव से देखते हैं, समदृष्टि से देखते हैं, तो इसी तरह कहा है कि सबर शांति ते समदृष्टि संत जना दा गहना ए, संत जना दा वड्डा जेवर भाणे अंदर रहना ए। जो संत महात्मा होते हैं वो सतगुरु के कहे अनुसार चलते हैं, समदृष्टि लेते हैं, सब्र लेते हैं, शांति लेते हैं, सिदक रखते हैं, विश्वास रखते हैं। तो कहते हैं कि जब ये गुण एक संत में आ जाते हैं तो संतों वाला उनका स्वभाव ऐसा बन जाता है तो संत स्वभाव हो जाता है। संत कभी भी किसी को छोटा बड़ा करके नहीं देखते। संत हर हाल में दाता का शुक्र मनाते हैं और हमेशा एक रस ही रहते हैं। सर्दी हो, गर्मी हो, वर्षा हो, धूप हो, कुछ कोई भी मौसम हो, हर समय इसका शुक्राना करते हुए जीवन जीते चले जाते हैं। संत दुनिया की बातों का मन पर असर नहीं लेते हैं और अपने विश्वास को कभी भी कम नहीं होने देते हैं। संतों को परमात्मा पर पूरा अटूट विश्वास होता है, संतों का परमात्मा पर पूरा अटूट विश्वास होता है। जैसे sampuran avtar vani में कहा है, संत हरि दे मित्र मेरे, कोल सुबह ते शाम मेरे, कहे अवतारी ना संतानु लखां ही प्रणाम मेरे। संत हमेशा सभी को इस निरंकार से जुड़ने के बारे में ही कहते हैं कि इस निरंकार से जुड़ना है और जोड़कर रखते भी हैं। इसी तरह संत प्रवृत्ति वाले सारे गुण हमारे अंदर आ जाएं। जब हम संतों का संग करते हैं, संतों वाले गुण धीरे धीरे हमारे अंदर आने शुरू हो जाते हैं। चाहे हमारा व्यवहारिक जीवन हो, चाहे हमारा सामाजिक जीवन हो, चाहे हमारा आध्यात्मिक जीवन हो, ये संत महात्मा ही समाज का उद्धार करते हैं। संत ना होते जगत में तो जल मरता संसार। ये संतों के सहारे ही ये सारा संसार टिका हुआ है। इसलिए संत संतों का संग करना जीवन में बहुत ही ज़रूरी है। जब संतों का संग जीवन में मिल जाता है तो फिर कल्याण ही कल्याण होता चला जाता है और मन में विचार भी पॉजिटिव होने लग जाते हैं। अनेकों संत ऐसे हुए हैं इस इतिहास में, इस मिशन में, जिन्होंने इस मिशन को फैलाने में बहुत ही योगदान दिया है। जितना जितना हम सतगुरु के कहे अनुसार चलते ही जाते हैं, उतनी ही हमारे मन को मजबूती मिलती चली जाती है और संतों वाला स्वभाव बनता चला जाता है। जैसे एक बार माता सतगुरु माता सविंदर जी महाराज ने हमें अपने विचारों में बताया कि एक लाला था, वह बहुत ही दुष्ट प्रवृत्ति वाला था। वह लाला एक बार अपने गांव में अपने रिश्तेदारों के घर गया। जब रिश्तेदारों के घर गया तो उनके जो लाला के रिश्तेदार थे वो ब्रह्मज्ञानी परिवार था और वो डेली सत्संग में जाया करते थे। तो जब लाला जी उनके घर गए तो वह लाला जी को भी अपने साथ सत्संग में ले गए और जब लाला जी ने वहाँ पर काफ़ी दिन रहे, सत्संग करते रहे, तो उन्होंने ब्रह्म ज्ञान ले लिया। ब्रह्म ज्ञान लेकर उन्होंने अपने आप को संतों के अनुसार ढालना शुरू कर दिया। फिर कुछ दिन रहकर वो रिश्तेदारों के घर जब रहकर वो अपने घर आए, अपने गांव में आए, तो सारे उनके स्वभाव को देखकर हैरान हो गए कि ये तो एक संत वाला, संत वाले स्वभाव होता है, ये लाला जी के अंदर कैसे आ गया। तो फिर लाला जी ने बताया कि मैं अपनी रिश्तेदारी में गया था, मैंने वहाँ जाकर इस ब्रह्म को देखा है, इस निरंकार को देखा है और देखो उन्होंने ब्रह्म ज्ञान लिया, इस ब्रह्म ज्ञान पर वो चलने भी लग गए। जिस तरह सतगुरु ने समझाया उसी तरह उन्होंने अपना संतों वाला स्वभाव बना लिया और वो संत प्रवृत्ति में जाने लगे। दुष्ट प्रवृत्ति वाले होकर जब उन्होंने ब्रह्म ज्ञान लिया तो वो एक संत बन गए। ये संतों का स्वभाव, संत स्वभाव तभी बनता है जब सतगुरु की शरण में, साध संगत में आ जाता है इंसान, तो वो महात्मा बन जाता है और धीरे धीरे संतों वाले गुण आने शुरू हो जाते हैं, तो फिर संतों वाला स्वभाव भी उनका बनता चला जाता है। ये सतगुरु जो होता है, सतगुरु होता जग दा दाता, जो चाहे कर सकता है। ये सतगुरु सारे संसार का दाता है। ये करता है, तू करता है जगत का, तू सबका आधार। ये करता है, सारे संसार का सहारा है, लेकिन फिर भी सतगुरु अपना नाम नहीं होने देता कि मैं करता हूँ। हमेशा यही कहते हैं, ये साकार भी ये है और निराकार भी ये है, और हमेशा फिर भी यही कहते हैं कि जो किया निरंकार ने किया। ऐसे ही एक महात्मा सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज के पास गए और सतगुरु बाबा जी से कहने लगे, बाबा जी मैं आपसे आशीर्वाद लेने आया हूँ, आप मेरी डायरी पर आशीर्वाद लिख दो। तो उस महात्मा ने बाबा जी को डायरी दी, बाबा जी ने लिख दिया मे निरंकार ब्लेस you. तो आगे से वो महात्मा अपनी चतुर चालाकी दिखाते हुए कहने लगे बाबा जी से, कहते हैं बाबा जी आप तो साकार भी हो, निरंकार भी हो, सतगुरु भी हो, निरंकार भी हो, फिर आप जी आई भी लगा दो कि आई भी लगा दो, आपने निरंकार में निरंकार ब्लेस you लिखा है, मे आई ब्लेस you लिख दो। तो सतगुरु बाबा जी ने कहा अच्छा। सतगुरु बाबा जी ने डायरी ली, सतगुरु माता जी बाबा जी ने कहा आई प्रे, मैं निरंकार से प्रार्थना करता हूँ, मैं निरंकार से अरदास करता हूँ कि वो आपको हमेशा सुखी रखे। आगे से जब वो महात्मा ने पढ़ा तो वो महात्मा हैरान हो गया, कहने लगा कि तू करता है जगत का, तू सबका आधार, तू करता भी है, सारे संसार का सहारा भी है, लेकिन अपने आप को करता नहीं मानता। हमेशा सतगुरु बाबा जी सारी उम्र अपने आप को दास ही कहते रहे और हमेशा यही कहते थे, मैं तो इस साध संगत का दास हूँ, इस परम सत्ता का दास हूँ। और संगत जी सारी सृष्टि का मालिक होकर भी हमेशा अपने आप को दास कहना, ये सतगुरु की ही बड़प्पन है, सतगुरु के ही गुण होते हैं, ऐसे गुण किसी में नहीं आ सकते। ये सतगुरु पूर्ण है। आज सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज भी हमेशा अपने आप को दासी ही कहते हैं और सारी सृष्टि की मालिक मालकिन होकर, सारी सृष्टि के स्वामी होकर भी कभी भी गिनवाते नहीं हैं कि मैंने ये किया है। आप बैठ के पर्दे ओले अकलां नूं हैरान करे, ऐसे नू प्रणाम ने मेरे, ऐसे नू आदेश भी है, कहे अवतार मरे न जम्मे, जुग जुग इक्को वेश भी है। संगत जी कितना सुंदर पंक्तियों में बता दिया है कि ये सब कुछ करने कराने वाला है, इसको हमारा हर समय प्रणाम है। सच्चे पातशाह तू करता है जगत का, तू सबका आधार, तू सब कुछ करने वाला है। हे समर्थ परमात्मा, हे निर्गुण निरंकार, सच्चे पातशाह जैसे आप जी चाहते हो हमारे अंदर संतों वाला स्वभाव आ जाए। और एक बार ऐसे ही दासी संत स्वभाव पर ही विचार पड़ रही थी। एक संत महात्मा नदी में स्नान करने गए, तो जब वो स्नान कर रहे थे तो एक बिच्छू उनको बार बार काट जाता, वो बिच्छू को उठा डंक मार जाता, वो बिच्छू को उठाकर बाहर फेंक देते, वो बिच्छू फिर आता, फिर संत जी को डंक मारता। ऐसा उस बिच्छू ने कई बार किया। तो एक इंसान देख रहा था, वो संत महात्मा से कहता है ये बिच्छू आपको बार बार डंक मार रहा है और आप बार बार इसे बचा देते हो, आप मार क्यों नहीं देते? तो आगे से संत महात्मा ने कहा कि मेरा स्वभाव है इसको बचाना और इसका का स्वभाव है डंक मारना। जिसका जो स्वभाव होता है वो छोड़ नहीं सकता। इस तरह जो संतों का स्वभाव होता है, संत बड़े ही दयालु होते हैं, ये हमेशा हर एक के ऊपर दया ही बरसाते चले जाते हैं। गुरु माता जी ने हमें जो ये टॉपिक दिया है, हम इस टॉपिक पर चलें भी सही। ये नहीं कि हमने वचन बोल दिए, सुन लिए, बुला लिए, लेकिन उस पर अमल नहीं करा। अमला नाल होणगे नबेड़े, जात तेरी किसे पूछनी नहीं, अमल करने से ही बात बनेगी। जैसे सतगुरु माता जी कहते हैं कि जो संत महात्मा होते हैं, जो चेतन संत महात्मा होते हैं, जो अलर्ट रहते हैं, वो हर समय सिमरन में ही डूबे रहते हैं। अगर कोई दुखी है, कोई परेशान है, तो वहाँ पर भी इनका सिमरन ही चलता रहता है। तू ही निरंकार, मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। लेकिन जो संत महात्मा अलर्ट नहीं होते, वो संत महात्मा कह लो या संसार के लोग कह लो, जिनके अंदर ये सिमरन सेवा, सिमरन सत्संग वाली बात नहीं होती, वो दूसरे के दुख को देखकर खुश होते हैं। लेकिन जो संत महात्मा होते हैं वो दुखी होते हैं। वो हमेशा यही कहते हैं कि सबदा भला करो करतार, साडी मंग है दातार। साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.